हाय एवरीवन, आज के वीडियो में मैं एक कमेंट सेक्शन से एक सवाल लेने वाली हूँ। एक व्यूअर हैं, उनका नाम है मनीष कुमार। मनीष कुमार जी ने बहुत लंबा चौड़ा सवाल पूछा है, लेकिन इनके सारे सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो मैं इनके सारे सवाल का आंसर देने की कोशिश करूँगी, to the point direct answer देने की कोशिश करूँगी। ठीक है, बहुत ज़्यादा इलेबोरेट करके नहीं बताऊँगी, लेकिन ठीक है, चलो अब सवाल चालू करते हैं। इनका पहला सवाल है कि प्रेग्नेंट होने के टाइम क्या सेक्स कर सकते हैं और उसके बाद अगर हाँ तो किस महीने में और कब तक सेक्स किया जा सकता है। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यार सेक्सुअल सवाल हमेशा डाल देते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, भारत की जनसंख्या देख रहे हो, यहाँ लोग प्रेग्नेंट होते हैं तो जानकारी ज़रूरी है। देखिए, प्रेगनेंसी में सेक्स करना मॉडर्न के अनुसार, एलोपैथी चिकित्सा पद्धति के अनुसार सेफ होता है। ठीक है, एलोपैथी के अनुसार प्रेगनेंसी में सेक्स करना अलाउ है, सेफ है। aayurved के अनुसार प्रेगनेंसी में सेक्स करना बिल्कुल ही गलत है। aayurved में गर्भिणी यानी कि प्रेग्नेंट लेडी के साथ सेक्स करने के लिए बिल्कुल मना किया गया है। ऐसा करने से जो गर्भ होता है उसे और माँ को व्याधियाँ होती हैं। ठीक है, यूट्रस से रिलेटेड डिसऑर्डर होते हैं। अब आप सोचोगे यार कि करना क्या है फिर भाई, दोनों तरफ मैंने बोल दिया, तो कंक्लूजन बताते हैं। दोनों चीज़ों के पॉइंट को समझना ज़रूरी होता है। देखिए, प्रेगनेंसी में सेक्स किया जा सकता है। फैक्ट ये है कि सेक्स करना सेफ होता है क्योंकि यूट्रस जो बच्चा होता है वो ऊपर होता है, यूट्रस में ऊपर होता है, जो सेक्स किया जाता है वो वेजाइना में किया जाता है, दैट्स वाई ये सेफ होता है। लेकिन ये तभी सेफ होता है जब हस्बैंड बहुत ज़्यादा समझदार हैं, जो कि ज़्यादातर पुरुष कई बार नहीं होते हैं। इंडिया की जो सेक्सुअल नॉलेज है ना, उसके हिसाब से लगता है कि यहाँ ज़्यादा लोगों को समझ होती नहीं है सेक्स के बारे में, क्योंकि कोई बात ही नहीं करता, सेक्स एजुकेशन पे बात ही नहीं होती है। प्रेगनेंसी में आप सेक्स सेक्स कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। शुरू के ढाई तीन महीने को अवॉइड करना चाहिए और उसके बाद जो लास्ट का टाइम होता है, लास्ट के डेढ़ या दो महीने जब हल्के हल्के दर्द आने लगते हैं, जब बच्चा नीचे की तरफ काफ़ी आ जाता है, तब सेक्स नहीं करना चाहिए। बीच का जो टाइम पीरियड है, तीन महीने के बाद से लेकर आठ महीने तक आप सेक्स कर सकते हैं। लेकिन इस समय पर यह ध्यान रखें कि सेक्स करते समय तभी आप कर सकते हैं जब आपका अपने शरीर और दिमाग के ऊपर अच्छी तरीके से कंट्रोल है। अच्छी तरीके से कंट्रोल है मतलब आपको वेजाइना में ज़्यादा डीपली इंसर्ट नहीं करना है, फर्स्ट थिंग। दूसरी बात, बहुत ज़्यादा प्रेशर का इस्तेमाल नहीं करना है। कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना है जिससे कि गर्भवती स्त्री के बच्चेदानी के ऊपर, यूट्रस के ऊपर प्रेशर पड़े। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। अगर आप इतने समझदार हैं, आपका अपनी खुद की डिज़ायर के ऊपर, खुद की मेंटल कंडीशन के ऊपर और खुद का जो you know हार्मोनल अर्ज आता है ना सेक्स के दौरान, उसको कंट्रोल करने की यदि आपके अंदर क्षमता है, तब आप सेक्सुअल रिलेशनशिप बना सकते हैं। ठीक है, आ, कोशिश करें कि नहीं करें सेक्स। यहाँ मैं आपको साफ साफ बोलूँगी, प्रेगनेंसी में यदि आप अवॉइड कर सकते हैं सेक्स तो ये बहुत ज़्यादा बेहतर है, लेकिन कंट्रोल नहीं हो रहा है, अर्ज आ रहे हैं और लगातार नौ महीने सेक्स नहीं करने से कई बार पति पत्नी के बीच में काफ़ी ज़्यादा मन मुटाव आ जाते हैं। तो उस तरीके से यदि बहुत सारे प्रोज और कोन्स को हम काउंट करें तो फिर उसका आंसर यही निकलता है कि जो बीच का ड्यूरेशन है उसमें आप सेक्स कर सकते हैं, लेकिन जितना हो सके कम करें, मतलब पंद्रह बीस दिन में, महीने में एक बार या दो बार ही सेक्स करें। सेक्स करते समय खुद की डिज़ायर को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके रखें, वाइफ को बहुत ज़्यादा थकावट नहीं होनी चाहिए, बहुत हैवी ऑर्गाज्म जो फीमेल को आता है उस तरीके का ऑर्गाज्म बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है, वैसा नहीं आना चाहिए। सेक्स करने के दौरान ज़्यादा प्रेशर का इस्तेमाल नहीं करना है, पेनिस को वेजाइना में बहुत ज़्यादा डीपली इंसर्ट नहीं करना है, ठीक है। बहुत सिंपल सा टू द पॉइंट आंसर आपका। उसके बाद अगला जो इन्हीं का सवाल है, मैं सारे इन्हीं के सवाल ले रही हूँ क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग सवाल पूछे इन्होंने वास्तव में। क्या बच्चे को डिलीवरी होने के बाद का इनका सवाल है, क्या बच्चे को छः मंथ तक सिर्फ माँ का दूध ही पिलाना चाहिए, क्योंकि कई माओं को दूध निकलता ही नहीं है, ऐसी कंडीशन में चाय, बिस्कुट, गाय का दूध या कुछ और खिलाना पिलाना सही होता है क्या? नहीं, डिलीवरी के बाद छः महीने तक केवल और केवल स्तनपान ही कराना चाहिए, माँ का दूध ही देना चाहिए। यदि माँ का दूध नहीं निकल रहा है ऐसी कंडीशन में माँ को ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, ठीक है। दूध निकलता ही है, लैक्टेशन फेलियर होना यानी कि दूध नहीं निकलना, ये बीमारी होती है, ये नॉर्मल नहीं है, इसको ट्रीटमेंट लेना होता है। ट्रीटमेंट में बहुत सारी दवाइयाँ दी जाती हैं जिससे दूध निकलना चालू होता है और मुख्य रूप से कैल्शियम की कमी होती है, माँ के अंदर कैल्शियम बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी में रहता है, उस कंडीशन में लैक्टेशन नहीं होता, यानी कि दूध नहीं निकलता है। दूध यदि कम निकल रहा है तो माँ का ट्रीटमेंट कराइए, बच्चे को कुछ और मत दीजिए। बच्चे को कुछ देना ही पड़े, कई बार कोई दुर्घटना हो गई है, माँ नहीं है, कोई भी बात हो गई है, ऐसी कंडीशन में थोड़ा सा आप लोगों को शौक लगेगा, लेकिन aayurved में बच्चे के लिए बकरी का दूध सबसे उत्तम बोला गया है। अजा क्षीर, बकरी का दूध बच्चे के लिए फ़ायदेमंद होता है। माँ का दूध छः महीने से ऊपर के बच्चों, मतलब सॉरी, गाय का दूध छः महीने से ऊपर के बच्चों के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो यदि पहली बात तो माँ का दूध देना है, माँ का दूध नहीं निकल रहा है तो माँ को ट्रीटमेंट कराना है। कोई दुर्घटना हो गई है, माँ अवेलेबल ही नहीं है, कोई मृत्यु हो गई है, कोई भी कुछ भी कारण हो गया है, ऐसी कंडीशन में आपको बकरी का दूध का प्रयोग करना है। बकरी का दूध अवेलेबल नहीं है तब आपको गाय का दूध प्रयोग करना है। दोनों ही कंडीशन में गाय के दूध को, बकरी के दूध को लघु पंचमूल की औषधियों से सिद्ध करके प्रयोग करना है। लघु पंचमूल आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगा, उससे आपको उसको पकाना होता है, इसका काढ़ा बनाना होता है, इसको बहुत उबालना होता है। लघु पंचमूल की औषधियों से इसको पका लीजिए, उसके बाद में इस दूध का प्रयोग करना है। जो आपने चाय बिस्किट का प्रयोग बोला है वो तो आपको बच्चे को करना ही नहीं है, वो तो पाँच साल तक नहीं देना है आपको बच्चे को। बिस्किट का प्रयोग तो बिल्कुल भूल जाइए, ठीक है, ये हमेशा ही आपको नुकसान ही पहुंचाएगी।
देखिए, बिस्किट वगैरह ना केवल और केवल ट्रैवलिंग में यूज़ करनी चाहिए। ट्रैवलिंग में ले जाने के लिए वास्तव में सेफ़ ऑप्शन है। अगर आपको तीन दिन की ट्रेन यात्रा करनी है तो फिर आपको खाना पड़ेगा, तो ये वहीं के लिए अच्छा है कि आपको तीन दिन ट्रैवलिंग करनी है, आप एक महीने के टूर पे गए हुए हो, आपको खाना पीना नहीं मिल रहा है, ऐसी कंडीशन में आप नमकीन बिस्कुट खाइए, अपने बैग में रखिए, आप खुद भी खाइए, बच्चे को भी खिला दीजिए। लेकिन यदि आप घर पे हो, अवेलेबल है, तो प्लीज़ बच्चे को ये फालतू की चीज़ें मत खिलाइए। अगला जो इनका सवाल है, माँ का दूध नहीं बन रहा है तो कैसे बनाएं? मैंने अभी बताया कि माँ के दूध में कैल्शियम की कमी होती है मेनली, और उसके अलावा कुछ आयुर्वेद की मेडिसिन भी होती है जिनको देना पड़ता है, मुख्य रूप से शतावरी। शतावरी मेडिसिन लैक्टेशन फेलियर के लिए बिल्कुल ड्रग ऑफ चॉइस है। शतावरी का प्रयोग करने से बहुत ही अच्छा, उत्तम और बहुत ही उच्च क्वालिटी का दूध निकलता है। लेकिन ऐसी कंडीशन में माँ को ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, केवल होम रेमेडीज से काम नहीं चलेगा। प्रॉपर डॉक्टर को दिखाइए, प्रॉपर ट्रीटमेंट लीजिए। आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि एलोपैथी में इतनी ज़्यादा अच्छी दवाइयाँ नहीं हैं, हैं उनमें भी दवाइयाँ हैं, ऐसा नहीं है, हार्मोनल थेरेपी दी जाती है, दवाइयाँ अच्छी होती हैं, लेकिन चूँकि you know बच्चे के डॉक्टर को अपनी दवाइयाँ बेचनी होती है, पैकेट बेचने होते हैं, तो वो फिर समझ रहे हो ना, वो फिर पैकेट पकड़ा देंगे कि बच्चे को ये पैकेट बना के खिलाओ, baby food बना के खिलाओ। aayurved डॉक्टर के पास जाओगे तो aayurved डॉक्टर वाले अपने माँ का ट्रीटमेंट करने के लिए बोलेंगे, तो समझ जाओ अब। <laughs> उसके बाद क्या बच्चे को किसी और किसी और को देने या दिखाने से नज़र लग जाती है क्या? देखिए, नज़र लगने के ऊपर बहुत समय पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें क्लियर किया था, नज़र लगना एक्चुअली नज़र लगना नहीं होता है कि डायरेक्टली किसी की नज़र लगे, इट्स जस्ट लाइक किसी की बुरी वाइब्रेशन है, कोई आपको देख के जल रहा है, कोई आपको देख के you know बददुआएं दे रहा है मन में, चाहे इंटेंशनली या अनइंटेंशनली, तो फिर उसका थोड़ा तो इफेक्ट पड़ता ही है। यदि आप किसी ऐसे इंसान के साथ रहो जो आपसे प्यार करता है तो आपको ऑटोमेटिकली अच्छा लगता है, खुश लगता है। यदि आप किसी ऐसे इंसान के साथ रहो जो बहुत ज़्यादा बनावटीपन है, जिसमें प्यार नहीं है, जो you know आपको बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करता, रिस्पेक्ट नहीं करता, तो हम फील कर सकते हैं उस डिफरेंस को। तो बस जो नज़र लगना कुछ नहीं होता, वो उसी डिफरेंस को फील करना होता है कि जो आपका व्यक्ति है, जिसकी बच्चे जिसकी गोद में आपने बच्चे को दिया है, वो उतना खुश नहीं है उसको लेते समय। तो डायरेक्टली नज़र लगना नहीं है, इट्स जस्ट लाइक कि दोनों की वाइब्रेशन मैच नहीं कर रही है, नथिंग। गेस्ट अपीयरेंस में मेरा डॉग आना ही है, हर वीडियो में तो आना ही है इसको अपनी पूंछ दिखाते हुए। उसके बाद इनका जो छठवां सवाल है, क्या बच्चे जब छः मंथ के हों जाए उसके बाद गाय के दूध में प्रोटीन पाउडर दे सकते हैं? उन्होंने कंपनी का नाम लिखा है, उसको मैं नहीं लिखूंगी, बिल्कुल नहीं। कोई भी प्रोटीन पाउडर, कोई भी ये सप्लीमेंट का प्रयोग नहीं करना है। पाँच साल तक के बच्चे को जितना हो सके घर का और ताज़ा खाना दीजिए, जितना हो सके। देखिए, ताज़े खाने की जो बात होती है ना, वो अलग ही होती है। आप एक अमरूद पेड़ से तोड़कर ताज़ा ताज़ा खाओ, उसके स्वाद में, और तीन दिन पुराने अमरूद को खाओ दुकान से लेके उसके स्वाद में, और सात दिन पुराना फ्रिज में रखे हुए अमरूद को खाओ उसके स्वाद में, तीनों के स्वाद में अंतर होता है। ये आप लोग जानते ही हो, इसको प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, सबको पता है कि इन तीनों के स्वाद में अंतर होता है। तो कुछ ना कुछ तो वो अंतर होता है ना। वो जो जीवन शक्ति होती है, वो ताज़ी चीज़ों में होती है। पुरानी चीज़ों में, बासी चीज़ों में वो न्यूट्रिशन वैल्यू हो सकती है कि इतनी कैलोरीज है, इतने फाइबर है, इतना परसेंट ये है, वो हो सकता है छापने के लिए, लेकिन वो जो एक होता है ना, नहीं बता सकते, एक जीवन शक्ति aayurved में बोला जाता है इस चीज़ों को कि वो जो उसकी न्यूट्रिशन पावर है, जो आपको खुश रखने की पावर है, वो ताज़ी चीज़ों में होती है। तो जितना हो सके बच्चे को घर का बना हुआ खाना दीजिए और ताज़ा खाना खिलाइए। बच्चे को चाय पिलाना सेफ़ है क्या? नहीं, <laughs> चाय पिलाना नहीं दे सकते। सॉरी सॉरी चाय पिलाना सही है क्या जब बच्चे को ठंड का मौसम है? नहीं, छोटे बच्चों को पाँच साल तक के बच्चे को आप दूध दीजिए। यदि आपको लगता है ठंड का मौसम है तो दूध को अदरक के साथ में, सौंठ के साथ में उबाल के दीजिए, लेकिन छोटे बच्चों को चाय का प्रयोग मत कराइए। बच्चे की मालिश कैसे करें इसको मैं यहाँ पर नहीं बता सकती, लेकिन हाँ सभी बच्चों को मालिश करनी चाहिए। इसके लिए आप दूसरों का चैनल देख लीजिए, जो कई सारे चैनल हैं जो मालिश करने से संबंधित चीज़ें बताते हैं। बच्चे को मालिश करनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे को क्या भैंस का दूध पिला सकते हैं? नहीं, बच्चे को आपको बकरी का दूध देना है। बकरी का दूध अवेलेबल नहीं है तो गाय का दूध देना है, ठीक है। पहले बकरी का दूध, बकरी का दूध अवेलेबल नहीं है, ऐसी कंडीशन में गाय का दूध देना है। भैंस के दूध का प्रयोग आपको बच्चे के लिए नहीं करना है, ठीक है। ये इनके सारे सवाल थे, उन सारे सवाल को मैंने टू द पॉइंट आंसर देने की कोशिश की है। आप लोगों का कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप सवाल पूछ सकते हैं, और जनरली डायरेक्टली पर्सनली बात करनी है तो वेबसाइट के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। और aayurved से रिलेटेड चीज़ों के बारे में जानकारी चाहिए, कोई डीपर कॉन्सेप्ट चाहिए तो जो मेरा दूसरा चैनल है learning Ayurveda with doctor Neha, वहाँ पर आप सब्सक्राइब करें, वहाँ की वीडियो देखिए, वहाँ पर आपको शुद्ध aayurved की टू द पॉइंट जानकारी मिलेगी। चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए stay healthy and be happy, good bye.